हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल raksha aarzoo ki rasoi में। आज हम बना रहे हैं बहुत ही tasty नाश्ता, जो नाश्ता बच्चों को बहुत पसंद आता है। यह नाश्ता आलू से बनाकर तैयार करेंगे। यहाँ पर देखिए, मैंने आलू को इस तरह से दो भागों में डिवाइड किया है। यहाँ पर मैंने इस आलू का थोड़ी कच्चापन निकाला है, इसको उबाला नहीं है, बस थोड़ी सॉफ्ट किया है। अब इसको हम ग्रेटर से इस तरह से ग्रेट कर लेंगे, क्योंकि यह आलू ना तो कच्चा है ना तो उबला है, बस थोड़ी इसको हम मैंने सॉफ्ट ही किया था गर्म पानी में डालकर। इस तरह से इसको सारा हम बहुत ही अच्छे से इस तरह से किसनी से ही किसना है इसको, जिससे इसमें कोई भी गुठलियाँ ना हो, जो गुठलियाँ हो इसकी हम इसको हटा देते हैं। इस तरह से मैंने आलू को अच्छे से ग्रेट कर लिया है। अब एक मिक्सर बाउल लेंगे बड़ा सा, इसमें हम आलू को ट्रांसफ़र करेंगे। यह नाश्ता बच्चों को बहुत पसंद आता है। आप लोगों को मेरी यह रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। अब यहाँ पर हम दो चम्मच चावल का आटा डालेंगे। इससे बहुत ही अच्छी इसमें क्रिस्पीपन आता है और बहुत ही अच्छी इसमें बाइंडिंग हो जाती है। और यहाँ पर मैंने आधी टीस्पून नमक डाला है। अब इसको हाथों से ही अच्छे से मिलाएंगे। इसमें हम थोड़ा सा ही पानी डालेंगे, ना तो इसका हमें ज़्यादा गीला बैटर बनाना है ना ही इसका थिक बनाना है। अब देखिए इस तरह इसमें थोड़ा सा ही पानी डालना है, क्योंकि यह आलू है तो हाथ में ना यह चिपके, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा ही पानी डाल रही हूँ। यह नाश्ता पाँच मिनट में ही बनकर तैयार हो जाता है। जब भी आपको नाश्ता बनाना हो कोई भी झटपट से, तो आप इस तरह का नाश्ता बना सकती हैं। अब हम एक कोई भी तवा या पैन जो भी हो आपके पास, इस तरह का नॉन स्टिक या लोहे का जो भी हो, तेल डालकर उसको अच्छे से ग्रीस करें। अब यहाँ पर हम सारा जो मिक्सर बनाया है उसको एक ही बार में डाल देंगे। इस तरह से हम इसको अच्छे से स्पून की सहायता से इसका आकार दे देंगे। देख सकते हैं मैंने इसको गोल आकार में बहुत ही अच्छे से स्प्रेड कर दिया है। अब यह बिना तेल का नाश्ता है तो यह हेल्दी भी है और यह आलू का है तो बच्चों को यह नाश्ता बहुत पसंद आता है। अब यह बहुत ही जल्दी देखिए ये बहुत ही झटपट पक जाता है। इसका कलर देखिए बहुत ही अच्छा लगता है देखने में और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। दोनों साइड से इसको हम बहुत अच्छे से पका लेंगे। गैस की फ्लेम हम कम ही रखेंगे। अब इसको हम थाली में निकाल कर इसको पलट देंगे। अब हम इसकी टॉपिंग करेंगे, क्योंकि इसकी हम टॉपिंग करेंगे तो तभी तो यह बच्चों को नाश्ता बहुत अच्छा लगता है खाने में, बच्चे तो खुश हो जाते हैं। यहाँ पर मैं टमाटो सॉस लगा रही हूँ, bacchon ki favourite. बहुत सारी यहाँ पर सॉस लगा देंगे।
अब यहाँ पर आपको जो भी सब्ज़ी डालनी हो तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर टमाटर डाल रही हूँ। टमाटर को मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिया है और प्याज डाल रहे हैं। प्याज को भी मैंने छोटे टुकड़ों में इस तरह से काट लिया है। अब थोड़ी सी मैंने यहाँ ग्रेट की हुई गाजर डाली है। आपके पास जो भी सब्ज़ी हो आप डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने हरी मिर्च भी डाल दी है, धनिया भी डाल दी है इस तरह से काट के। अब यहाँ पर आपके पास जो भी चीज़ हो, मोज़रेला वाली हो या इस तरह से टिक्की हो, जो भी हो आपके पास, आप वो डाल सकते हैं। मैं इसकी इस तरह से टॉपिंग कर रही हूँ जैसे बच्चों को लगे कि हम पिज़्ज़ा खा रहे हैं। इसी तरह का नाश्ता बनाइए, आपके बच्चों को यह नाश्ता बहुत पसंद आता है। मेरे बच्चों को तो यह नाश्ता बहुत अच्छा लगता है, तो मैं तो बनाती हूँ। तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ इस रेसिपी को शेयर करूँ। आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए। अब यहाँ पर मैंने आधी टीस्पून ब्लैक पेपर, आधी टीस्पून चिल्ली फ्लेक्स डाली है। अब ज़्यादा स्पाइसी ना हो इसीलिए मैंने यहाँ पर कम स्पाइसी डाल, कम चिली सॉस वगैरह जो भी डाला है कम ही डाला है। अब यहाँ पर हम स्वाद अनुसार मैंने यहाँ पर टेस्टी नमक डाल दिया है और भुना हुआ जीरा डाल दिया है। इस तरह से थोड़ी चीज़ हम ऊपर से भी लगा देंगे, बहुत ही अच्छा यह दिखेगा पकने के बाद। यह नाश्ता बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाए तो इसको ढक देंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। जैसे ही यह चीज़ मेल्ट हो जाएगी तो यह बहुत ही अच्छे से पक जाता है। देखिए यह चीज़ बहुत ही झटपट मेल्ट हो जाती है क्योंकि मैंने इसको कवर कर दिया था। अब इसको हम निकाल लेते हैं। इस तरह से हमारी जो चीज़ है बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो गई है। इस नाश्ते को बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता, बहुत ही अच्छा लगता है नाश्ता खाने में। आप लोगों को रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को ऑन कीजिए। मेरी सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचती रहेगी। हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार है, ना तो इसमें कोई तेल लगा है और यह बच्चों को बहुत पसंद आता है क्योंकि यह आलू से बनाया है मैंने। इस तरह से इसके पीसेस कर दें जिससे बच्चों को यह पिज़्ज़ा जैसा लगेगा तो बहुत ही शौक़ से बच्चे खाते हैं। देखिए बहुत अच्छे से पक चुका है, फूल चुका है। रेसिपी अच्छी लगे तो थैंक यू.